रुद्रपुर के अटरिया मेले में पांच नाबालिगों ने एक युवक को चाकू मारा, जिससे युवक बुरी तरह से घायल हो गया। घायल युवक को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। मामले का खुलासा करते हुए सिटी एस पी मनोज कत्याल ने बताया कि तीन मई को पीड़ित नंदू गोली मेले में घूमने आया था। वहीं इस मेले में पांचों नाबालिग किशोर भी घूम रहे थे। इस दौरान किसी बात को लेकर इन लोगों के बीच झगड़ा हो गया। झगड़े के बीच ही एक नाबालिग ने चाकू से नंदू पर हमला बोल दिया, जिसमें नंदू गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल नंदू को पी एस सी में तैनात सिपाही प्रदीप सिंह जिला अस्पताल ले गए, जहां से उसे हायर सेंटर रेफर किया गया। वहीं पुलिस ने सी सी टी वी कैमरे की मदद से आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। रुद्रपुर से मुकेश मंडल की रिपोर्ट।
ये तीन तारीख लगभग देर रात्रि की घटना है। इसमें एक व्यक्ति को चाकू मार के कुछ लोगों ने गंभीर रूप से घायल कर दिया था। इसमें पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए जो घायल व्यक्ति है उसको हॉस्पिटल पहुंचाया और जहां पे उनको प्राथमिक उपचार देकर के हायर सेंटर के लिए रेफर किया गया था। वो अभी वहां पर अंडर ट्रीटमेंट है और फिलहाल उनकी स्थिति जो है पहले से बेटर है। और दूसरी तरफ इस घटना को एक चैलेंज के रूप में लेते हुए इस घटना के अनावरण के लिए सी ओ पंतनगर के नेतृत्व में टीमों का गठन किया गया था, जिसको एस एच ओ पंतनगर और चौकी इंचार्ज सिडकुल लीड कर रहे थे। उन्हें इलेक्ट्रॉनिक सर्वेलेंस और मैनुअल इंटेलिजेंस गैदरिंग दोनों ही चीज़ों का सहायता से इन पांचों अक्यूज्ड जो थे उनको चिन्हित करके चिन्हित करने में सफलता हासिल की। और जब वो आइडेंटिफाई हुए तो ये पता लगा कि सभी नाबालिग हैं, तो उसमें नियमानुसार विधिक कार्रवाई जो है वो की जा रही है। और इसमें जो घटना कारित करने के लिए वेपन यूज़ हुआ था वो वेपन भी हम लोगों ने रिकवर कर लिया है। और इसमें जो कांस्टेबल वहाँ ड्यूटी पर तैनात थे, पी एस सी के कांस्टेबल प्रदीप हैं, तो उनको भी हम लोग मैन ऑफ the month के लिए रिकमेंड कर रहे हैं, क्योंकि उनके द्वारा बिल्कुल कोई भी समय न गंवाते हुए तत्काल उन्हें हॉस्पिटल पहुंचाया गया पीड़ित को, जिससे कि उनकी जान बचाने में हमें सफलता मिली।
सर, पांचों आरोपी नाबालिग हैं तो।